ये विंस मैकमैहन और उनके साथ कोर्ट केसेस का जो सिलसिला है, मुझे लगता नहीं है वो रुकने वाला है, कि उनके ऊपर एक और नया केस हो गया, लॉ सूट फाइल हो गया। और इस बार जो रीज़न है वो इतना अजीब है, इतना पता नहीं क्या मैं इसके बारे में बोलूँ, कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर बताना। WWE के खिलाफ हुआ है केस कि उनकी जो स्टोरी लाइन्स है उसके अंदर ऐसी चीज़ें हैं जो कि सही नहीं है इस वर्ल्ड के लिए। वो क्या है आप सुनोगे तो आप हैरान हो जाओगे। जो मंसूर और अलिया आलिया जो भी है, मैं तो उस वाली स्टोरी को फॉलो भी नहीं कर रहा, उसमें ऐसा एंगल दिखा रहे हैं लव एंगल कि एक सीक्रेट मंसूर छुपा के रख रहे हैं और उसको लिंक पता किससे कर रहे हैं, जो अमेरिका में नाइन इलेवन वाला अटैक हुआ था कि ये वो सीक्रेट तो नहीं है, उससे तो पता नहीं, मतलब एक लव रिलेशनशिप के अंदर इन्होंने कैसे ऐसे ढूंढ लिया कि नाइन इलेवन वाला एंगल हो सकता है। फिर आपको याद होगा आज से दो तीन दो साल पहले तो होगा ही वो अपोलो क्रूज जब नाइजीरियन वाले अपने गिमिक के साथ साथ थे तो नाइजीरियन एक्सेंट में वो बात करते थे, तो उसको स्टीरियोटिपिकल अप्रोच करके बता रहे हैं कि ऐसा तो है भी नहीं, क्यों इस तरीके से वो दिखा रहे हैं। फिर अमेरिका के अंदर ऐसी बात हो रही है सेंसिटिव चीज़ों की, तो रेसिज्म की बात ना हो तो ये तो हो नहीं सकता। तो बियांका बेलेयर, अपोलो क्रूज, इन सारे सुपरस्टार्स को ऐसे भी डाला जा रहा है कि इनको इस तरीके से स्टोरी लाइन के अंदर फिट किया जाता है और ये केस बना के अब विंस मैकमैहन उनकी जो पूरी टीम है उनके सामने रखा जा चुका है। अब ये क्या चीज़ है, मतलब कोई स्टोरी चल रही है उसके अंदर अगर हम कोई ऐसी चीज़ दिखा भी रहे हैं तो वो रियल थोड़ी है भाई, वो एक स्टोरी लाइन का पार्ट है। तो इसको पता नहीं लॉ सूट के अंदर फाइल करने के बारे में जिस बंदे ने भी सोचा उसको तो सल्यूट है। मुझे लगता नहीं है कि इसमें विंस मैकमैहन या फिर WWE के लोगों को कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करने वाली, मतलब उनके लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट होगी। ये ऐसा ही है कि जैसे India में भी होता है कई बार कि पता नहीं किसी ने कोई चीज़ बोली होगी, उसका ना कोई सिर और पैर होता है, बल्कि कहीं पर फिर पुलिस में जाके उसके बारे में रिपोर्ट वगैरह कर देते हैं। तो ये ऐसा कुछ है, ज़्यादा टेंशन वाली बात होनी नहीं चाहिए यहाँ पर विंस मैकमैहन के लिए। लेकिन थिंकिंग एंड मेंटालिटी आजकल लोगों की पता नहीं कहाँ कहाँ पे जा रही है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और आप लोग इस पिक्चर को देखो जो कि WWE ने अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल पर डाली हुई है। ये ड्राफ्ट की है और यहाँ पे आप देख सकते हो इस इसमें WWE कह रही है कि जो नंबर वन ओवरऑल पिक है वो कौन होगा। चलो ये तो हम नहीं बता रहे कौन होगा। जो इन, जो ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि लोगन पॉल भी हमको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। और इससे पहले जो ड्राफ्ट के बारे में हम लोगों ने चीज़ें सुनी थी उसमें ऐसा नहीं था कि अभी हमको ये पता चल रहा था कि लोगन पॉल ड्राफ्ट का पार्ट है या फिर नहीं। तो ये बात यहाँ से कंफर्म हो गई कि लोगन पॉल भी अवेलेबल होंगे रॉ के लिए भी और स्मैकडाउन के लिए, कि वो उनको पिक बना सकें। कोई आपकी है प्रेडिक्शन कि लोगन पॉल का ड्राफ्ट पिक में कौन सा नंबर आएगा, लाइक कितना ऊपर रॉ एंड स्मैकडाउन ब्रांड उसको रेट करते हैं, आप मुझे बता सकते हो। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं यहाँ पे, और इसके बारे में तो भाई WWE के अंदर जो काम कर रहे हैं लोग उनकी बिल्कुल दुनिया हिल गई, क्योंकि अभी कोविड के बाद से ना बहुत सारे WWE का जो स्टाफ था वो घर से वर्क कर रहा था और WWE ने इस बात की उनको छूट दी हुई थी। लेकिन गाइस अब अचानक से क्या हुआ, WWE ने अपने सारे एम्प्लॉय को मेल डाल दिया कि अब तुमको जो है रिमोटली जो तुम काम कर रहे थे वो एंड है, कोविड से पहले जैसी चीज़ें होती थी तुम हफ्ते में पाँच बार ऑफिस आ रहे हो वही होगा। और ऐसा करने के ऑर्डर्स उनको बिल्कुल अभी दे दिए, यानी जो एक मई से WWE की जो वर्किंग है जो बैक स्टेज बैक स्टेज तो नहीं, उनके हेडक्वार्टर्स के अंदर जो भी चीज़ें चलती है उसमें एम्प्लॉय को आना पड़ेगा, और अगर ऐसा नहीं होता तो फिर उनको अपनी जॉब भी गंवानी पड़ सकती है। तो ये तो बिल्कुल ऐसा ही हो गया कि मतलब जैसा होता ही है कॉर्पोरेट के अंदर कि तुम्हारे ऊपर काफ़ी प्रेशर है, तो ये तो पता नहीं अजीब सा है, मतलब इसके बारे में वैसे हमको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन WWE के अंदर का माहौल जो एनवायरनमेंट है लोगों के बीच काम करने का वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे बात करते हैं हायरिंग फ्रीज के बारे में। आपको पता होगा आपसे कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था कि WWE इस समय हायरिंग फ्रीज पर, यानी कि वो नए सुपरस्टार्स को हायर करने के लिए नहीं देख रही, क्योंकि इस समय जो एंडेवर के साथ उनकी डील हुई है और जो थिंग चल रही है अभी उसको लेके इस चीज़ पे थोड़ा सा अभी फुल स्टॉप लगा हुआ है। लेकिन गाइस अभी रिंग साइड न्यूज़ की तरफ से ये रिपोर्ट है कि जो हायरिंग फ्रीज के बारे में बातें चल रही थी ऐसा कुछ भी नहीं है। WWE इवन सुपरस्टार्स को अप्रोच कर रही है जिनको उनको साइन करना है। इवन WWE अगर छः सात दस बंदे भी लेके आना चाहे, एक साथ साइन करना चाहे तो वो कर सकती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मतलब कि अभी कंफ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स हैं, मैं ना ये कह रहा कि जो पहली बात बताई थी वो सही है और ना अब जो बता रहा हूँ वो सही है, बट इस हिसाब से हम लोग देख सकते हैं कि अगर WWE नए सुपरस्टार्स को साइन करे इसका मतलब ऐसा कुछ भी पंगा नहीं है और WWE नए सुपरस्टार्स को भी अभी साइन करने में इंटरेस्टेड है। हायरिंग फ्रीज जैसी कोई चीज़ नहीं चल रही है। ब्रांड स्प्लिट, ये गाइस एक एक्चुअल टर्म हो सकती है सही वाले जिसके ऊपर WWE चलेगी भी। अभी आपको पता है ब्रांड स्प्लिट तो है, रॉ के स्मैकडाउन अलग होते हैं, स्मैकडाउन के सुपरस्टार अलग होते हैं। हालांकि रॉ के सुपरस्टार स्मैकडाउन पे आते हैं, स्मैकडाउन के रॉ पर आते हैं, और इसके पीछे एक रीजन ये भी है कि WWE के जो पीपीवीज भी है वो एक्सक्लूसिव नहीं है किसी एक ब्रांड के लिए, लेकिन क्योंकि अब WWE brand specific PPV करने वाली है तो इसी वजह से जो आपको ब्रांड स्प्लिट है वो थोड़ा ज़्यादा सीरियस WWE उसको लेती हुई दिखाई देगी। ऐसा नहीं होगा कि आपको जो अभी तक देखने को मिल रहा है कि रेगुलरली सुपरस्टार रॉ से स्मैकडाउन पे जा रहे हैं, स्मैकडाउन से रॉ पर आते रहते हैं, वैसी चीज़ नहीं होगी। जैसे पहले ब्रांड स्प्लिट के टाइम में रेयर होती थी चीज़ कि भाई कोई स्मैकडाउन का सुपरस्टार रॉ में आ रहा है, रॉ का सुपरस्टार स्मैकडाउन में आ रहा है, तो ऐसी चीज़ WWE करेगी। अब ये अच्छा डिसीजन है कि बुरा डिसीजन है, ये तो अगेन मैंने आपसे पहले ही बोला था कि डिपेंड करता है कि एक ब्रांड के ऊपर कितने अच्छे सुपरस्टार्स आए हैं, और ड्राफ्ट के बाद ये चीज़ और सीरियस हो जाएगी क्योंकि ड्राफ्ट करने का मतलब ये होता है। सोचो अगर रॉ में फीचर किया है ड्रू मैकेंटायर को तो वो स्मैकडाउन में जा रहे हैं, अगर हर हफ्ते ही जा रहे हैं या महीने में दो बार भी चले जा रहे हैं तो फिर वो ब्रांड का एक्सक्लूसिव सुपरस्टार होने का क्या फ़ायदा बचेगा। तो ये चीज़ आपको एक चेंज देखने को मिलेगा इस वाले ड्राफ्ट से, ऐसा फिलहाल रिपोर्ट्स का कहना है। अगली स्टोरी है guys the big dog, tribal chief, big dog क्यों बोला मैंने, रोमन रेंस से। अब रोमन रेंस के बारे में मैंने आपसे कहा था कि जो स्मैकडाउन ब्रांड है वो ऐसा हो सकता है कि रोमन रेंस को पिक करे, कंफर्मेशन अभी भी कुछ नहीं है, जो बता रहा हूँ वो भी कंफर्म नहीं है क्योंकि ड्राफ्ट के टाइम पर बहुत बड़ा डिसीजन होगा WWE का कि रोमन रेंस कौन से ब्रांड पर जाते हैं। अब यूएसए नेटवर्क क्या सोचता है रोमन रेंस के बारे में वो बहुत इंटरेस्टिंग है और लड़ाई छिड़ने वाली है पक्का फॉक्स और यूएसए नेटवर्क के बीच में। यूएसए नेटवर्क का जो फर्स्ट प्रायोरिटी पे चीज है वो है रोमन रेंस को लेके आना, नए नए जो भी चैंपियनशिप आई है उसको अपने ब्रांड पर रखना यूएसए नेटवर्क की सेकंड चॉइस है, और जो फर्स्ट चॉइस है वो रोमन रेंस के साथ साथ पूरी ब्लड लाइन की है यूएसए नेटवर्क के लिए। अब देखो फॉक्स की तरफ से भले ही पैसे ज्यादा मिलते हैं WWE को, लेकिन जो रिलेशनशिप है WWE की यूएसए नेटवर्क के साथ में वो काफी सालों से चली हुई आ रही है। तो ऐसे में दोनों ब्रांड इस समय लड़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि क्योंकि स्मैकडाउन के ऊपर है रोमन रेंस तो फिर फॉक्स को ऐसा कोई बहुत खास एडवांटेज है कि भैया क्योंकि पहले हमारे पास रोमन रेंस हो तो अभी हम रोमन रेंस को रखेंगे। जिसके पास मौका है मेरे ख्याल से ड्राफ्ट की पहले पिक करने का, वो वो वाला ब्रांड सिक्योर कर लेगा। और रेस में यूएसए नेटवर्क भी ऐसा नहीं है कि इक्वेशन से पूरा बाहर हो चुका है। तो ये बहुत बड़ा मूव होगा वैसे कि अगर रोमन रेंस को मंडे नाइट रॉ पर ड्राफ्ट कर दिया जाता है। वैसे तो रोमन रेंस शोज पर भी अपीयर नहीं हो रहे उतने, तो फिर इतना भी <laughs> ये नहीं कह सकते कि रेगुलरली वो वीकली टेलीविजन टेपिंग्स पे आएंगे, बट फिर भी एक ब्रांड के ऊपर आना रोमन रेंस का, और क्योंकि अब तो रोमन रेंस रॉ, अगर वो किसी एक ब्रांड के लिए साइन होगा ना, ये इंटरेस्टिंग है कि अगर रोमन रेंस किसी एक ब्रांड के लिए साइन हो गए कि जैसे उन्होंने अगर ये ये डिसाइड हो गया कि वो स्मैकडाउन के ऊपर ही है, तो क्योंकि अब brand specific premium live event भी होंगे, तो ऐसे में ये भी रोमन रेंस के ऊपर बर्डन नहीं है, क्योंकि, क्योंकि उनके पास दो चैंपियनशिप है तो उनको किसी और ब्रांड पर भी जाना पड़ेगा, क्योंकि भाई उस ब्रांड के लिए ऑलरेडी दूसरी चैंपियनशिप है। तो यानी कि किसी एक ब्रांड के लिए रोमन रेंस का ड्राफ्ट होना, अब वो उसी ब्रांड के ऊपर रहेंगे। तो ये बहुत मेजर डिसीजन होगा डब्ल्यू डब्ल्यू ई का कि वो कहाँ उनके ऊपर, कौन से ब्रांड के ऊपर उनको रखते हैं। एंड I think debate में जो जीत गया यूएसए नेटवर्क और फॉक्स स्पोर्ट्स के बीच में, मेरे ख्याल से उसको रोमन रेंस मिल जाएगा। एक ड्राफ्ट के बारे में गाइस एक बहुत बड़ा स्पॉइलर है, और वो ये है कि बिगी इस ड्राफ्ट के अंदर रिटर्न करने वाले हैं। पॉसिबली ये चीज इसी हफ्ते के स्मैकडाउन के एपिसोड में आपको देखने को मिल सकती है। ऐसा भी हो सकता है कि वो मंडे नाइट रॉ पर के लिए दिखाएं, या फिर इवन ये भी हो सकता है कि रिटर्न उनका ना हो, बल्कि सिर्फ ऐसे डब्ल्यू डब्ल्यू करनी देती है कि पहले से बता देती है कि हाँ ये जो सुपरस्टार है वो ड्राफ्ट में आने वाला है, ड्राफ्ट का पार्ट हो जाएगा। हो सकता है इस वे में डब्ल्यू डब्ल्यू बिगी को बुक कर दे, लेकिन हाँ ड्राफ्ट के अंदर ये बिगी का रिटर्न होना पक्का है, ऐसा काफी सारे सोर्सेस का कहना है। एक इंटरेस्टिंग चीज गाइस पता चली, अभी कोई रिपोर्ट नहीं, कोई अपडेट नहीं, लेकिन ब्लड लाइन के बारे में, रोमन रेंस के बारे में, ऊसोस के बारे में है। तो रोमन रेंस का एक पास्ट इंटरव्यू है जहां पे रोमन रेंस ने पता है क्या बात करी, उस टाइम पे शील्ड ही हुआ करती थी, रोमन रेंस की कोई ब्लड लाइन नाम की चीज नहीं थी। तो उस टाइम पर रोमन रेंस ये कहते हैं कि अगर ऊसोस के साथ मेरे को हम हमको साथ में काम करने का मौका मिले तो ये काफी वियर्ड होगा, बहुत ज्यादा गूफी होगा, क्योंकि रोमन रेंस ये कहते हैं कि मेरे को ऊसोस के साथ बात करने के लिए इंग्लिश लैंग्वेज की भी जरूरत नहीं पड़ती है। अब इससे रोमन रेंस का क्या मतलब था, वो ये कहते हैं कि हमारी काफी सारी आवाजें हैं जो हम निकालते हैं, जैसे किसी तरीके की मैं आवाज निकालूंगा तो जे पहचान जाएगा कि मैं क्या कह रहा हूँ, जे भी पहचान जाएगा मैं क्या कह रहा हूँ, मैं भी पहचान जाऊंगा, मतलब मैं तो बोल ही रहा हूँ क्योंकि, लेकिन बाकी किसी बंदे को पता नहीं चलता। हमारे एक तरीके से नॉइस में वो साइन लैंग्वेज है, क्योंकि हमारे पास इतनी डिफरेंट डिफरेंट तरीके की चीजें हमने करी अब तक, और इसके लिए मैं फॉल्ट मारूंगा उसोस का, क्योंकि ट्विंस हैं वो आपस में इस तरीके से रहते हैं, क्योंकि मैं बचपन से उनके साथ ही रहा हूँ, तो इस वजह से हम तीनों के बीच जो केमिस्ट्री, जो बॉन्डिंग है वो बिल्कुल अलग है। तो देखो भाई, आज से काफी साल पहले ब्लड लाइन के साथ में आने से पहले ही ये सारी चीजें चलती थी इनके बीच में, एंड वो चीज़ कहीं ना कहीं हमको रिफ्लेक्ट होती हुई दिखाई भी दी है ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन में, जो स्टोरी लाइन इतनी अच्छी हुई है, मतलब अगर रिलेशन खुद के अच्छे ना हो तो फिर इतनी बढ़िया चीज़ को टेलीविजन पर डिलीवर कर पाना थोड़ा सा मुश्किल भी हो जाता है। आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की गाइस हम लोग बात करते हैं, और जैसे मैं आपको अपनी वीडियोस के अंदर बता रहा हूँ कि जो वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप आई है, उसके जो लीडिंग कंटेंडर हैं पहले चैंपियन बनने के लिए वो सेथ रॉलिंस है। हर तरफ से बातें यही आ रही है। और गाइस जो स्पेकुलेशन है, पहला मैच जो कि होगा इस चैंपियनशिप के लिए वो पॉसिबली हो सकता है Seth Rollins and Finn Balor के बीच में। आपको याद भी होगा कि यूनिवर्सल चैंपियनशिप जब पहली बार आई थी तो समर स्लैम में हुआ था इन दोनों के बीच में मैच में, इन दोनों के बीच मैच। और रॉ में आपने देखा होगा कि फिन बैलर कितना क्लोजली देख रहे थे उस चैंपियनशिप को, सेथ रॉलिंस भी देख रहे थे। तो पॉसिबली फैंस वहां से स्पेकुलेट कर रहे हैं कि शायद ये टीज हो सकता है। और क्योंकि ये चीज़ पहले भी हो चुकी है तो अगर कोई चीज़ रिपीट की जाती है तो फैंस उससे रिलेट करते हैं। हाँ, ये भी कह सकते हैं भाई कि पहले भी इनके बीच हुआ था, अभी भी हो, अभी भी इनके बीच हो रहा है, जो कि काफ़ी हद तक सही पॉइंट भी है। लेकिन एट the end अगर सेथ रॉलिंस कोई डब्ल्यू डब्ल्यू को, अ, ने उन्होंने पिक किया है तो शायद फिर ये एक अच्छा मैच हो सकता है। इवन गाइस अभी पॉसिबिलिटी यहाँ पे बहुत सारे हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू इसके लिए कोई टूर्नामेंट कर दे, हो सकता है कि किसी तरीके से ऐसे ऐसे निकाले पूरा टूर्नामेंट की क्वालिफाई कर रहे हैं बंदे, सेमीफाइनल फाइनल्स ऐसे करके भी डब्ल्यू डब्ल्यू कर सकती है। एंड हो सकता है क्या पता फाइनल्स के अंदर मैच हो। पॉसिबिलिटी यहाँ पर काफ़ी सारी है। और क्योंकि ये एक प्रीमियम लाइव इवेंट के अंदर होने वाली है चीज़, तो ऐसे में उससे पहले डब्ल्यू डब्ल्यू को रॉ स्मैकडाउन के शोज पर इसका बिल्ड भी दिखाना होगा। तो मेरे ख्याल से बैकलैश के बाद डब्ल्यू डब्ल्यू के पास बहुत सारा ऐसा कंटेंट है जिससे वो उनको वीकली शोज के ऊपर मिला के चिपका के रख सकती है। आज की वीडियो गाइस यहीं तक की थी। अगर आपको अच्छी लगी तो उसे like share subscribe notification bell को ऑन कर दो and see you guys in my next video.